राजस्थान की बाड़मेर लोकसभा सीट से निर्दलीय प्रत्याशी Ravindra Singh Bhati पर देशद्रोही होने तक के गंभीर आरोप लग रहे हैं। हालांकि पार्टी की ओर से इन आरोपों को बेबुनियाद बताया गया है। भाटी ने कहा कि आरोप साबित कर दें तो राजनीति छोड़ दूंगा। बता दें कि भाटी बाड़मेर जैसलमेर से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। उनके सामने बीजेपी के कैलाश चौधरी और कांग्रेस के उम्मीदाराम बेनीवाल हैं। दरअसल भाटी के विरोधी उनकी एक पुरानी तस्वीर वायरल करके उन पर देशद्रोही होने तक के आरोप लगा रहे हैं। जिस तस्वीर पर विवाद छिड़ा हुआ है वो रविंद्र भाटी के पूर्व में हुए एक विदेश यात्रा के दौरान का है। इसमें उनके साथ दिव्येश आनंद नाम का एक शख्स नजर आ रहा है। बीजेपी के नेता साध्वी प्राची ने एक्स पर तस्वीर शेयर की। विदेशी दौरे के दौरान रविंद्र भाटी की तस्वीर में उनके साथ दिखाई दे रहे शख्स का नाम है दिव्येश आनंद। दिव्येश यूके के लंदन स्थित वेस्टमिंस्टर विश्वविद्यालय में centre for the study of democracy में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के रीडर हैं। भारत के जम्मू कश्मीर राज्य को लेकर उनकी विचारधारा से उन्हें अलगाववादी एक्टिविस्ट होने के आरोप लगते रहे हैं। यही नहीं, दिव्येश आनंद की पत्नी निताशा कौल के भी आईएसआई के लिए काम करने की बातें सामने आई हैं। पुरानी तस्वीर और मुलाकात के आधार पर रविंद्र भाटी पर उनके विरोधी उनके देशद्रोही होने के आरोप लगा रहे हैं। इस पर भाटी ने तो कोई प्रतिक्रिया जारी नहीं की है, लेकिन उनके समर्थकों ने उनके बचाव में मोर्चा जरूर संभाल लिया है। विरोधियों के हमले को खारिज करते हुए भाटी समर्थक इसे लोकसभा चुनाव के दौरान उन्हें बेवजह बदनाम करने की साजिश करार दे रहे हैं। रविंद्र भाटी को लेकर यह ताजा विवाद अचानक से इस कदर चर्चा का विषय बन गया है कि सोशल मीडिया पर कई कैंपेन ट्रेंड करने लगे। रविंद्र भाटी और आएगा तो भाटी ही जैसे समर्थकों और विरोधियों के कई कैंपेन ने इस विषय को ट्रेंड पर ला दिया है।